ये धोखा, ये समस्या किसी के साथ उत्पन्न हो सकता है। यानी अगर आपके साथ भी ऐसा समस्या है तो अब आपको सतर्क हो जाना चाहिए। आपके पास जो भी जमीन का कागज है, यानी जमीन का जो आप घर में कोई भी अगर कागज रखे हुए हैं, दस्तावेज रखे हुए हैं, तो अब आप सतर्क हो जाइए, वो जमीन आपके हाथों से जा सकती है। यानी अगर आप एक गलती कर देते हैं तो। देखें, जमीन है, ये जमीन का टुकड़ा है, जमीन की रजिस्ट्री आपके पास है, जमीन का रसीद आपके पास है, जमीन का कब्जा आपके पास है, लेकिन फिर भी ऐसा ना हो कि ये जमीन आपकी ना हो, यानी ये जमीन कोई और लेकर चला जाए। ये जमीन का जो टुकड़ा आप देख रहे हैं, इस जमीन कागजात कोई और लेकर आ जाए और वो कागजात जो है, यानी आप कहें तो अलग-अलग भाषा में, अलग-अलग लिपि में लिखा हुआ है, क्या उसका मान्यता है? तो हम आपको बता दें कि जो मुगल का काल था और उसके बाद जो भी है ब्रिटिश का भी जो काल रहा, उसमें हुआ क्या, ब्रिटिश काल मुगल काल में कि ये जो कैथी लिपि है, कैथी लिपि उसका प्रचलन उस समय था, कैथी लिपि में ही लिखा जाता था, लोग पढ़ते थे, उस समय समझ में आता था। अब जो है इसका अनुवाद लोग हिंदी में करा रहे हैं और उसके लिए ढूंढ रहे हैं कि आखिर इसका हिंदी अनुवाद कैसे होगा। अब है कि जो भी रेवेन्यू ऑफिसर हैं, राजस्व के कर्मचारी हैं, अधिकारी हैं, उनको भी नहीं ये पढ़ने आता है। लेकिन अब यहाँ पर देखें होने वाला क्या है कि ये जो पुराना दस्तावेज जो है, जो कि कैथी लिपि में लिखा हुआ है, कानूनी तौर पर इसका मान्यता है, इसका मान्यता जो है आप कोई हटा नहीं सकता, इसलिए पुराना दस्तावेज है, पुराना दस्तावेज जो है उसी के आधार पर नया दस्तावेज तैयार हुआ है। तो पुराना दस्तावेज अगर कोई लेकर आता है तो कानूनी तौर पर उसका मान्यता है। लेकिन इस पुराने दस्तावेज का जो मान्यता है, यानी वो मान्यता सिर्फ जो है यानी सिविल कोर्ट में है, यानी सिविल कोर्ट में अगर कोई भी इस दस्तावेज के आधार पर जो दस्तावेज कैथी लिपि में लिखा हुआ था, कैथी लिपि के बारे में आपको अगर बता दें तो यह जो यहाँ पर कैथी लिपि है, यह एक ऐतिहासिक लिपि है, यानी और इसका जो एक तरह से उपयोग पहले किया जाता था, इस लिपि का जो एक तरह से एक दस्तावेज में उपयोग किया जाता था, वो एक तरह से यूपी झारखंड, बिहार, इन सभी राज्यों में जो एक तरह से पूर्वी भारत है, उत्तरी भारत है, वहाँ पर जो है इसका उपयोग, इस भाषा का उपयोग जो है किया जाता था। लेकिन अब जो जिनके पास दस्तावेज है, जिनके पास डॉक्यूमेंट है, वो कागजात निकाल रहे हैं। अब कागजात निकाल रहे हैं तो वो कागजात जो है स्पष्ट तरीके से समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर जो है इसमें ये आखिर समझ में आएगा तभी तो पता चलेगा कि जमीन का कौन सी जमीन का दस्तावेज है, कहाँ का दस्तावेज है, क्या है दस्तावेज। तो अभी इस कागजात के आधार पर अगर कोई भी दावा करना चाहता है, अगर उसके पास वो जमीन मौजूद नहीं है तो वो दावा कर सकता है। वो दावा करने के लिए सिविल कोर्ट जाना पड़ेगा। यानी अगर आप ये चाहते हैं वो दावा करना तो उसको, उस दावा को आप जो है सिविल कोर्ट जाकर साबित कर सकते हैं। लेकिन आज मान लेते हैं किसी के पास जमीन का रजिस्ट्री, रसीद, कब्जा सब कुछ है, लेकिन कोर्ट से उसको नोटिस भेज दिया जाता है और नोटिस में अगर कोई भी व्यक्ति ऐसा है कि जो क्या करता है, मालिकाना हक का दावा करता है और मालिकाना हक का जो दावा करता है वो उसी दस्तावेज के आधार पर जो कैथी में लिखा हुआ है, यानी कैथी में लिखा यहाँ पर जो है हुआ है। अब है कि मालिकाना हक का दावा करता है, भाषा लिखा हुआ कैथी में, अब है कि उसको ट्रांसलेट किया जाएगा, उसको यहाँ पर हिंदी में ट्रांसलेट करके उस दस्तावेज को पहले वेरीफाई किया जाएगा। अगर वो दस्तावेज सही पाया गया तो ये देखा जाएगा कि जो व्यक्ति के पास जमीन की रजिस्ट्री है, जो व्यक्ति जमीन को खरीदा, ठीक है वो रसीद जो है जमीन का कटा लिया, सारा डॉक्यूमेंट उसके पास मौजूद है, कब्जा उसके पास मौजूद है, लेकिन अभी ये देखेगा कि विक्रेता कौन है। विक्रेता अगर इस कैथी जो दस्तावेज है, जो पुराना दस्तावेज है, उसके परिवार का नहीं है, उससे एक तरह से कोई भी उसका वहां उससे ताल्लुक नहीं है, तो फिर इस सेल डीड का कोई मतलब नहीं है। ये एक तरह से कह सकते हैं फर्जी दस्तावेज है और फर्जी दस्तावेज जो है यहाँ पर तैयार किया गया है। अब फर्जी दस्तावेज का अगर बनवाने का आपके ऊपर आरोप लग जाएगा तो फिर आपको और समस्या उत्पन्न हो सकता है। इसीलिए इस बात को समझ लें, इस बात को जान लें, कानूनी तौर पर जो है संपत्ति का असली मालिक वही होगा जो उसके पास जमीन का पुराना दस्तावेज है, पुराना कागजात है, पुराना डॉक्यूमेंट है। किसी का नया कागजात बन गया, यानी जो अंग्रेजों का भूमि सर्वेक्षण हुआ उस समय जो भी कागजात दिए गए कानूनी तौर पर वही कागजात मान्य है। वर्तमान में अगर आपके पास कोई भी कागजात है और अगर वो कागजात उस पुराने कागजात से कोई उसका ताल्लुक नहीं है तो फिर आपकी वो ज़मीन कभी नहीं हो सकती। आपके नाम वो ज़मीन किसी की गलती की वजह से हो गया है, आपका वो ज़मीन नहीं है। ज़मीन का असली मालिक कौन होगा? जिसके पास पुराना दस्तावेज है, पुराना कागजात है, ज़मीन का असली मालिक वही होगा। जिसके पास सिर्फ नया कागजात है, उस हो सकता है उसके पास रसीद भी हो, हो सकता है उसके पास कब्जा भी हो, तो भी वो जमीन का असली मालिक नहीं होगा। जमीन का असली मालिक पुराना दस्तावेज। अब किसी का पुराना जमीन की रजिस्ट्री है, ऐसा बहुत सारे लोगों का समस्या आया कि मेरे पास जो है ना जमीन का पुराना रजिस्ट्री है, यानी जमीन का पुराना रजिस्ट्री, लेकिन ये रजिस्ट्री जो लिखा हुआ वो भी कैथी लिपि में लिखा हुआ है। अब कैथी लिपि में रजिस्ट्री अगर लिखा हुआ लेकिन आज तक उसका दाखिल खारिज नहीं हुआ, दाखिल खारिज नहीं हुआ, तो सबसे पहली बात कि आपकी रजिस्ट्री बहुत पुरानी है, पहले तो उस रजिस्ट्री को वेरीफाई करना होगा, क्या ये सही है, ये जो सेल डीड है ये सही है। अगर ये सही है, ऐसा हुआ है, जमीन की रजिस्ट्री हुई है, वेरीफाई हो गया, जो एक तरह से और कार्यालय है वहां पर भी ये दर्ज है, तो फिर उस दस्तावेज के आधार पर पहले आप टाइटल का दावा करेंगे, यानी आप संपत्ति के मालिक होने का दावा करेंगे। अगर आपका दावा सही होता है तो फिर यानी आपको मालिकाना हक दे दिया जाए और जाएगा, बिल्कुल जाएगा, और आपके नाम से जमीन का नया कागजात जो है वो तैयार होगा उस डिग्री के आधार पर। यानी कोई आपके जमीन को कब्जा भी कर रखा है तो उसको कब्जा छोड़ना पड़ेगा। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।